Hello beautiful people, what have you been up to? Welcome to Learn English Online with Krishna. Learn English Online with Krishna में हमेशा की तरह आपका स्वागत है दोस्तों। दोस्तों एक कहावत है कि किसी भी लैंग्वेज का फेस यानी चेहरा होता है उसका करेक्ट pronunciation, उसका शुद्ध उच्चारण। जैसे किसी इंसान के पूरे शरीर में उसका चेहरा ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चेहरे से ही लोगों को हम पहचानते हैं, उनसे प्यार या नफरत करते हैं, वैसे ही किसी भी लैंग्वेज का फेस है उसका pronunciation. अगर आप अपना कम्युनिकेशन इफेक्टिव करना चाहते हैं, आप चाहते हैं लोग आपसे प्रभावित हो जाएं, आपकी बात को सुने, तो आपका उच्चारण कमाल का होना चाहिए। तो दोस्तों आज की क्लास में हम इसी की प्रैक्टिस करने वाले हैं। आज की क्लास है pronunciation practice की क्लास, और कुछ एक sounds, vowel sounds and consonant sounds की हम प्रैक्टिस करेंगे, जिससे कि हमारा कम्युनिकेशन अच्छा हो सके, हम जो कुछ भी बोलें लोग उसको सुने और उसकी तारीफ करें, लोग हमसे प्रभावित हों। तो दोस्तों एक एक करके सारे साउंड्स आपको बताता हूँ। जो पहला पेयर है दोस्तों वो है the sounds E and E. ये छोटी ई है, ये बड़ी है। This is the short E sound and this is the long E sound. Actually ये बड़ी ई से भी थोड़ा ज़्यादा खींचना है इसको, ज़्यादा बड़ी ई से भी ज़्यादा ई है इसमें, ऐसा आप समझ के चलिए। तो ये छोटी है, ये बड़ी है। तो कैसे, किस तरह के वर्ड्स में यूज़ होगा? जैसे कि सेंटेंस लिखा है यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए, और उस सेंटेंस में जो वर्ड्स उसमें दोनों साउंड्स हैं। ये सेंटेंस है दोस्तों, you can sit on this seat. ये जो पहला वर्ड है सिट, you can sit, इसमें ये शॉर्ट ई, छोटी ई का साउंड इस्तेमाल हुआ है, और ये जो वर्ड है दोस्तों सीट, इसमें बड़ी ई का साउंड इस्तेमाल हुआ है। अगर आप ध्यान से सुने, you can sit on this seat, तो अपने आप ही पता चल रहा है कि सिट में एस I T, sit में छोटी है और सीट में बड़ी है। तो अच्छा, तो ये जो आप देख रहे हैं दोस्तों फोनेटिक सिंबल, ये फोनेटिक सिंबल्स अगर आपको सीखने हो, अगर आपको सिलेबल सीखने हो, सिलेबल स्ट्रेस सीखना हो, pronunciation के रूल सीखने हो, तो मेरे चैनल पर मेरी एक प्लेलिस्ट है जिसका नाम है learn English pronunciation and phonetics. उस प्लेलिस्ट के वीडियोस देखने के बाद आप बिल्कुल नेटिव स्पीकर्स की तरह इंग्लिश बोल सकते हैं, सारे रूल से अगर आप सीख ले तो। तो दोस्तों मेरी उस प्लेलिस्ट में जाइए जिसका नाम है learn English pronunciation and phonetics, और ये सारे सिंबल्स, ये सारी बातें आप सीख सकते हैं। अच्छा दोस्तों, दूसरा जो साउंड है the sounds आओ एंड ओ। ये दोस्तों आओ, आओ का ट्रांसक्रिप्शन है, आ और छोटा उ आओ, और ये दोस्तों ओ, आधा अ और छोटा उ ओ। आधा अ हिंदी में तो नहीं होता, लेकिन अगर आधा अ होता, अगर अ हमको आधा ही बोलना होता तो कितना साउंड होता, उतना ही साउंड इसका है अ। तो आओ एंड ओ किस तरह के वर्ड्स में यूज करेंगे? एक एग्जाम्पल का सेंटेंस है नाउ. अब नाउ में ये आओ का साउंड आ गया। Now I know, now में औ का साउंड है। हम लोग इसको बोलते हैं नो, I know यानी मैं जानता हूं, आई I don't know, मैं नहीं जानता। नो दोस्तों गलत उच्चारण है। मैं मैं सौ से ज़्यादा मेरे वीडियोस हैं pronunciation के रूल्स के ऊपर, और मैं आपको बता चुका हूं कि जिसको हम ओ समझते हैं एक्चुअली वो ओ नहीं होता, अ होता है, इसलिए इसको हम पढ़ेंगे no. So now I know how you knew, now I know how you knew. आपको खूब प्रैक्टिस करनी चाहिए। Now I know how I knew, पहला सेंटेंस है दोस्तों you can sit on this seat. दूसरा सेंटेंस है दोस्तों now I know how you knew.
तीसरा जो एग्जाम्पल है हमारा ये है दोस्तों कॉन्सोनेंट ग्रुप्स। कई बार vowel sounds नहीं, कॉन्सोनेंट्स की भी प्रैक्टिस करनी होती है और सही उच्चारण करना बड़ा ज़रूरी है। जैसे ये सेंटेंस अगर आप देखें तो इसमें ये जो सेंटेंस है ये है I like comfortable clothes. अब इसको पढ़ना है कंफर्टेबल, इसको कंफर्टेबल हम लोग पढ़ लेते हैं। हम लोग इंडियन है, इंग्लिश हमारी मदर टंग नहीं है, तो हमसे ये गलतियां होती रहेंगी, लेकिन उनको सुधारने की ज़रूरत है। तो हम इसको पढ़ेंगे दोस्तों I like, like है एल बोलना चाहिए, लाइक, लाइक तो होगा नहीं, I like, like नहीं बोलना है, so like, I like comfortable clothes. ये आप देख रहे हैं एंड में जो एस लगा है इसे ज का साउंड आएगा, ज स का साउंड नहीं आएगा। क्लोथ्स नहीं बोलना है, clothes, clothes, I like comfortable clothes ऐसे पढ़ेंगे। उसके बाद दोस्तों जो अगला एग्जाम्पल है ये देखिए, बहुत ही कुछ कंफ्यूजिंग वर्ड्स होते हैं, कॉमनली कंफ्यूज्ड वर्ड्स। कैसे? I need a receipt. अब बहुत लोग नहीं जानते कि इसमें पी जो है वो साइलेंट होता है, इसलिए इसको रिसिप्ट नहीं पढ़ के पढ़ना चाहिए, रिसीट, रिसिप्ट नहीं पढ़ेंगे, रिसीट। तो इसको ऐसे पढ़ना है, I need a receipt for this recipe book, I need a receipt for this recipe book. ये जो वर्ड है दोस्तों इसके दो उच्चारण है, एक ब्रिटिश एक अमेरिकन। ब्रिटिश pronunciation है इसका रेसिपी, रेसिपी, और अमेरिकन pronunciation है रेसिपी, रेसिपी। ब्रिटिश है रेसिपी, अमेरिकन है रेसिपी। तो आप कोई सा भी बोल सकते हैं। वैसे इंडिया में ब्रिटिश इंग्लिश चलती है, मैं ब्रिटिश ही बता रहा हूं आपको। So I need a receipt for this recipe book. तो ये कई बार हमको कंफ्यूज कर सकते हैं वर्ड्स, खास करके जैसे ये वर्ड है रिसीट, इसको अक्सर हम लोग रिसिप्ट रिसिप्ट बोल लेते हैं। उसके बाद दोस्तों साइलेंट लेटर्स, साइलेंट लेटर्स कई बार बहुत बड़ा चैलेंज बन के हमारे सामने खड़े हो जाते हैं। क्या कहाँ साइलेंट है, कौन सा लेटर पता नहीं। अगर आपको साइलेंट लेटर सीखने हो, उनके रूल सीखने हो, तो मेरे चैनल पर मैंने एक पूरी प्लेलिस्ट सिर्फ साइलेंट लेटर्स के लिए बनाई है, rules of silent letters. Silent letters सीखें आप, उस प्लेलिस्ट में जाके साइलेंट लेटर्स के ऊपर मेरे वीडियोस देखिए, आपको हर बात मालूम पड़ जाएगी, तो सारी समस्या खत्म हो जाएगी साइलेंट लेटर्स के बारे में। तो देखिए दोस्तों साइलेंट लेटर्स का जो एग्जाम्पल है, जैसे यहाँ कहा जा रहा है कि there is a subtle. अब ये वर्ड आप देख रहे हैं सटल, इसमें बी, ये बी साइलेंट है, इसको सबटल या कैसे कैसे पढ़ लेते हैं, सुबटल ऐसे नहीं पढ़ना है। <laughs> There is a subtle difference, difference, difference नहीं बोलेंगे, difference. There is a subtle difference between the schedules on Wednesday and Tuesday. अब देखिए हम लोग इसको बोल लेते हैं वेडनेसडे। वेडनेसडे में ये जो डी है वह डब्ल्यू ई के बाद वो साइलेंट होता है, इसलिए इसको वेडनेसडे नहीं बोलना चाहिए। तो एक्चुअली इसके दो उच्चारण है, एक है वेंसडे, दूसरा है Wednesday. Wednesday and Wednesday.
आपका जो मन करेगा आप बोल सकते हैं। और इस, इसके भी दो उच्चारण, ट्यूसडे या ट्यूसडे, ट्यूसडे या ट्यूसडे। जो नेटिव स्पीकर्स है खास करके अमेरिकन्स, वो ई वाला जो एंड में ई है, वेंसडे, ट्यूसडे, वो वाला ज्यादा बोलते हो, इवन ब्रिटिशर्स। तो अपने यहाँ क्या बोलेंगे हम लोग, क्या बोलते हैं, वेडनेसडे, ट्यूसडे, सब गलत उच्चारण है। तो फिर से पढ़ता हूं मैं इस सेंटेंस को। There is a subtle difference, there is a subtle difference between the schedules on Wednesday and Tuesday, ऐसा हमारा सेंटेंस है। अब यहां पर इस वर्ड के बारे में आपको बता दूं मैं, ये जो वर्ड है दोस्तों S C H E D U L E, इसका ब्रिटिश pronunciation है शेड्यूल, शेड्यूल। इसका अमेरिकन pronunciation होता है स्केड्यूल, और उसकी स्पेलिंग में भी एस के बाद के होता है, स्केड्यूल। इसलिए कंफ्यूज नहीं होना चाहिए कि कौन सा सही है कौन सा गलत है। कई बार लोग आपस में लड़ाई भी कर लेते हैं, नहीं ये से नहीं सही हुआ, ये ये सही है। <laughs> मैंने तो ये बहुत सुना है लोगों को बोलते हुए, फलाना यूट्यूबर तो ये बता रहा था। मैं आपको बता रहा हूँ बिल्कुल क्लियरली, शेड्यूल ब्रिटिश pronunciation है, स्केड्यूल या स्केड्यूल, एक और भी अमेरिकन उच्चारण एक्चुअली दो है, schedule and schedule, but British अगर मैं बोलना है आपको तो आपको शेड्यूल ऐसे बोलना चाहिए। So there is a subtle difference between the schedules on Wednesday and Tuesday, ऐसे हमको इसको पढ़ना चाहिए। फिर से दोस्तों कॉन्सोनेंट ग्रुप्स, और इस बार थोड़ा सा अलग है ये कॉन्सोनेंट ग्रुप्स, ये जो है consonant sounds की प्रैक्टिस, ये है दोस्तों the sounds S K S. अगर एक साथ एस के और एस लिखा हो तो कई बार हमसे बोला नहीं जाता, बोलने में दिक्कत होती है। देखिए कैसे, जैसे यहां लिखा है he always asks, asks <laughs> कई बार प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है हमारे लिए, आस्क्स बहुत लोग नहीं बोल पाते, तो कोई बात नहीं, अगर नहीं बोला जा रहा हो थोड़ा प्रैक्टिस करने से ठीक हो जाएगा। ऐसे पढ़ेंगे, आस्क्स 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 आस्क्स, जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ज्यादा परफेक्शन आएगा। तो पढ़ना चाहिए he always asks about specific tasks. ये जो वर्ड है दोस्तों इसको स्पेसिफिक नहीं पढ़ना है, इसका pronunciation होता है स्पेसिफिक, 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 ठीक है। तो इसको पढ़ेंगे he always asks about specific tasks. यहां पर भी वही है, tasks, asks and tasks. He always asks me about all the tasks that he has to do. जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतना <laughs> आपको फायदा होगा। Asks, tasks, masks, mask, masks, tasks, asks, practice करना। S K S, S K S, asks, tasks, masks. It's all about practice. बोलते हैं ना, एक कहावत है, practice makes a man perfect. तो मैं तो खुद हिंदी मीडियम से पढ़ा हूं, मैं बोल नहीं पाता था इनको, लेकिन मैंने इनको इतनी बार इनकी प्रैक्टिस की, हजारों बार, लाखों बार मैंने इन साउंड्स को बोला होगा, तो फिर आप देख ही रहे हैं, तो मैं आज पढ़ा ही रहा हूँ। अच्छा दोस्तों, उसके बाद जो नेक्स्ट साउंड है वो है the sounds S and ये वाला श। देखिए अगर सिंबल, फोनेटिक सिंबल में ये एस दिखाई पड़े आपको, छोटा एस, तो इससे तो स का साउंड बनता है। लेकिन अगर एस बड़ा सा दिखाई पड़े तो उससे श का साउंड बनता है। श जो शंकर में जो श होता है वो वाला श, तालव्य श। तो स एंड श की प्रैक्टिस करके देखते हैं। तो जैसे यहां पर एक सेंटेंस है शी, अब इसमें श आ गया, she says, इसमें स आ गया, she says sociable, इसमें दोनों है, स भी है श भी है। She says sociable people love society. अच्छा, ये जो वर्ड है ये बड़ा ट्रिकी है, इसको हम लोग पढ़ लेते हैं सोसाइटी, सोसाइटी, लेकिन अगर मैं आपको बिल्कुल सही उच्चारण बताऊं तो ये ऐसे है दोस्तों, स साई अ टी, स के बाद आपको साई बोलना है, उसके बाद आधा अ भी है, सोसाइटी, ये असली उच्चारण है सोसाइटी, इसको सोसाइटी नहीं पढ़ना चाहिए, सोसाइटी। तो मैं पूरा सेंटेंस आपको पढ़ के सुनाता हूं और हम देखते हैं कैसे स और श एक साथ यूज हो रहे हैं। तो she says sociable people love society, ऐसे इसको पढ़ना है। मैं एक बार फिर से बोलता हूं, आपको खूब प्रैक्टिस करनी है। She says sociable people love society. उसके बाद दोस्तों the sounds O and अ, ये ओ का साउंड है दोस्तों, और ये तीन के बाद दो डॉट्स दिख रहे हैं आपको। आप ऐसा मान के चलिए कि जो अ होता है पूरा हिंदी में जो अ होता है वो अगर दो बार होता तो कितना रुकना होता, उतना ही रुकना है यहाँ पर। तो कैसे पढ़ेंगे, किस तरह के वर्ड्स में यूज हो गए होंगे ये साउंड्स। यहाँ पर इसको ये जो वर्ड है दोस्तों डब्ल्यू ए एल के, इसको पढ़ना चाहिए वोक, वोक, मॉर्निंग वोक, वाक नहीं पढ़ना चाहिए, वाक या वॉक, वोक इसका शुद्ध उच्चारण है। आप डिक्शनरी में देखेंगे ट्रांसक्रिप्शन तो आपको मालूम पड़ जाएगा। तो इसको पढ़ेंगे दोस्तों वोक एंड वर्क, तो ओ एंड अ दोनों ही साउंड आ रहे हैं। Work and work are the weirdest words, word में भी आया, इन the world इसमें भी ये वाला साउंड आया, अ वाला साउंड जो पूरा दो बार अ वाला साउंड है। मैं फिर से पढ़ता हूं, work and work are the weirdest words in the world, work and work are the weirdest words in the world, इस तरीके से पढ़ेंगे। तो दोस्तों आपको इस क्लास में जो भी मैंने कुछ बताया इनकी खूब प्रैक्टिस करनी है। मुझे पूरी उम्मीद है कि ये साउंड्स की प्रैक्टिस करने से आपका उच्चारण और भी ज़्यादा अच्छा होगा। अगर आपको क्लास अच्छी लगी हो, आप चाहते हो मैं आगे भी इस तरीके के आपसे वीडियोज़ आपको देता रहूँ बना करके, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें जिससे कि सब लोग सीख सकें, सब लोग अच्छी इंग्लिश बोल सकें। अगली क्लास में मैं फिर से आपको कमाल की कोई बात बताने की कोशिश करूंगा जिसको सीखने के बाद आपके लिए इंग्लिश बोलना, करेक्ट इंग्लिश बोलना, करेक्ट pronunciation के साथ बोलना और भी आसान हो जाएगा। और दोस्तों जैसा कि मैं एंड में हमेशा आपसे कहता हूं, कोई भी ऐसा टॉपिक है जिस पर आप चाहते हैं मैं आपके लिए वीडियो बना दूं तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि जल्दी से जल्दी आपको उस पर एक वीडियो बना करके दे ही दूं। Thank you very much for all your love and all your support. I will see in the next class. Bye bye.